शाम की छोटी मोटी भूख के लिए सिर्फ 10 मिनट में बनाएँगे बहुत ही बढ़िया crispy snacks, जिसे आप बना करके महीनों तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कप मैदा लिया है। इसमें हम तीन से चार चम्मच की जितनी पिसी हुई चीनी डाल देंगे। चीनी को बस मिक्सी में पीस लीजिए, वही पाउडर डालना है। यहाँ पर मैंने लगभग दो चम्मच के जितना देसी घी और चुटकी भर आपको नमक भी डालना है। हल्का सा नमक डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है, बट अगर आप चाहें तो इसे अवॉइड कर सकते हैं। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लिया है। मोयन इतना होना चाहिए कि जब आप इसे हाथ से इसे बाइंड करें तो लड्डू जैसा बनना चाहिए। अब क्या करना है कि इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डाल करके हमें इसका डो तैयार करना है। डो को हम बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रखेंगे, मीडियम रखना है। तो ये देखिए, बस ज़रूरत के हिसाब से मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डाल रही हूँ और ये हमारा जो डो है वो रेडी हो गया है। बस इसे थोड़ा सा आपको नीट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इसे अच्छे से नीट करने के बाद 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे, जिससे कि ये थोड़ा फूल के सेट हो जाएगा और 10 मिनट बाद हम इसे फिर से थोड़ा सा मसल करके चिकना कर लेंगे। तो ये हमारा जो डो है वो अब बिल्कुल रेडी है। अब इसको हम दो से तीन इक्वल पार्ट में इसे डिवाइड कर लेंगे। यहाँ पर हमें बड़ी सी लोइयाँ इसकी तैयार करनी है और पहले हम इसको इस तरह से गोल कर लेंगे और इसके बाद हमें इसे बेलन से बेलना है। ध्यान रखें, हम इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। तो इस तरह से हल्के हाथों से इसे बेल लीजिए और आपको इसमें कोई भी सूखा मैदा या ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही आसानी से बेल जाता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है और अब हम इसको इस तरह से पलट के रखेंगे। यहाँ पर मैंने एक प्लेट में थोड़े से सफ़ेद तिल लिए हैं। अब इसमें हमें थोड़ा सा पानी ऐसे ब्रश की सहायता से लगा देना है या फिर आप चाहें तो हाथ से भी लगा सकते हैं। और ये जो पानी वाला सिरा है वो तिल वाली प्लेट में हमें इस तरह से रखना है। इससे क्या होगा कि जो वाइट तिल है यानी सेसमे सीड है वो बहुत अच्छे से इसमें चिपक जाएँगे। ये देखिए कितने बढ़िया से चिपक गए हैं। इससे हमारा जो स्नैक्स है वो देखने में और भी अच्छा लगेगा। और इसके बाद आपको क्या करना है कि बेलन से इस तरह से इनको दबा देना है, अदरवाइज ये खुल जाएँगे। फिर इसे पलट देंगे और इस तरफ भी पानी लगाएँगे और इस साइड में भी हमें सेम प्रोसेस करना है। इधर भी हम अच्छे से तिल लगा लेंगे। वैसे तो ये जो तिल हैं फ्राई करते टाइम काफ़ी मात्रा में निकल जाते हैं, लेकिन थोड़े बहुत लगे रहते हैं तो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और ये देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये देखिए इधर की साइड से भी थोड़ा सा दबाव देते हुए हमें बेल लेना है, जिससे कि जो तिल है वो अच्छे से चिपक जाएं।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे बेल लिया है। अब हमें क्या करना है कि इसका एक स्क्वायर पीस हमें चाहिए होगा, तभी हम इसके इस तरह से लंबे लंबे ऐसे कट कर पाएंगे। आप चाहें तो इसे गोल भी कट कर सकते हैं बिस्किट के शेप में, जैसे आपको ठीक लगे वैसे आप कट कर लीजिएगा। ये देखिए, चारों तरफ से थोड़ा-थोड़ा पोर्शन काट के निकाल देना है और इनको भी आप फ्राई कर लीजिए। मैं वीडियो बना रही हूँ इसलिए मैं थोड़ा सा फ्रेश पीस ही दिखा रही हूँ। और इस तरह से चौकोर पीस निकालने के बाद इसके हम ऐसे स्ट्रिप्स कट कर लेंगे लंबे लंबे। आप चाहे तो छोटे पीसेज में भी काट सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ऐसे लंबे लंबे कट कर लेंगे। ये जब फ्राई किए जाते हैं तो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई कर सकते हैं या फिर आप इन्हें एयर फ्रायर में भी बेक कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास एयर फ्रायर नहीं है तो माइक्रोवेव में भी बेक कर सकते हैं। बट मैं इन्हें डीप फ्राई करने वाली हूँ। तो यहाँ पर पैन में हमने ऑयल गर्म होने के लिए रखा है। एक एक करके जितनी भी ये स्ट्रिप्स हैं वो हम सारी डाल देंगे। यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है, तेज़ आंच में नहीं हम पकाएंगे, नहीं तो क्या होगा कि ऊपर से ये लाल हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे, फिर हमारा जो स्नैक्स है उतना बढ़िया क्रिस्प नहीं होगा। ये देखिए, इस तरीके से जब हल्का सा गोल्डन कलर आ जाएगा, हम एक फॉक की हेल्प से इनको पलट देंगे और अलटते पलटते हुए बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है हमें। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे बढ़िया सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब इस तरह से हम इन्हें निकाल लेंगे और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं, एकदम खस्ता बनते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। ये जो तिल है उन्हें आप निकाल लीजिए और जब दोबारा वाला बैच आप बेल करके तैयार करें तो उसमें चिपका सकते हैं। काफ़ी सारे तिल निकल जाते हैं लेकिन जो थोड़े बहुत लगे रह जाते हैं उसी से हमारा स्नैक्स जो है वो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया खस्ता बना है, ट्राई कीजिएगा। ठंडा होने के बाद इन्हें किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए, महीनों तक ख़राब नहीं होते हैं। और आप हमारी ये वीडियो कौन सी सिटी से देख रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नया वीडियो में, तब तक के लिए।